हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को बात समझ नहीं आई भारत चोड़ो यात्रा ने लाखों कश्मीरी युवाओं के हाथ से तिरंगा फेराया प्रधान मंत्री को फरक नहीं समझाया हमने हिंदुस्तान की भावना इस जंडे की भावना जम्मू कश्मीर के युवाव के अंदर डाल दी आपने अपने जंडे की भावना जम्मू कश्मीर के युवाव से छीन ली हम है सत्यग राही वो है सत्ता राही ये सत्ता के लिए कुछ भी कर लेंगे ये किसी से भी मिल जाएंगे किसी के सामने जुख जाएंगे एक नया शब्द है RSS BJP वालों के लिए हम है सत्यग राही वो है सत्ता राही ये सत्ता के लिए कुछ भी कर लेंगे ये किसी से भी मिल जाएंगे किसी के सामने जुख जाएंगे सत्ता के लिए ये इनकी सचाई है पार्लमेंट में बने प्रदान मंत्री जी का भाशन सुना कहते हैं कि मैंने भी जाके लाल चौक में तिरंगा फिर आया था मैं सुन रहा था मैंने सोचा देखिए हिंदुस्तान के प्रदान मंत्री को बात समझ नहीं आई बात समझ नहीं आई नरेंद्र मोदी जी ने बीजेपी के पंदरा बीस लोगों के साथ जाकर लाल चौक पे तिरंगा फिर आया भारत चोड़ो यात्रा ने लाखों कश्मीरी युवाओं के हाथ से तिरंगा फिर आया प्रदान मंत्री को फरक नहीं समझ आया हमने हिंदुस्तान की भावना इस जंडे की भावना जमू कश्मीर के युवाओं के अंदर डाल दी आपने अपने जंडे की भावना जमू कश्मीर के युवाओं से छीन ली ये फरक है हम में और आप में यह जो जंडा है यह जो तिरंगा है यह दिल की भावना है यह दिल के अंदर से आती है हमने इस भावना को कश्मीर के युवाओं के दिल के अंदर जगाया हमने उनसे नहीं कहा कि भाया तुम्हें तिरंगा लहराना है तुम्हें तिरंगा उठा के चलना है नहीं किसी से नहीं कहा अपने आप आए हजारों लाकों आए और अपने हाथ में तिरंगा उठा के चले क्यूं चले मैं आपको बताता हूँ कश्मीरी हुआ ने मुझे कहा मुझे कहता है राउल जी आज मैं आपके साथ तिरंगा लिये चल रहा हूँ जानते हो क्यूं? मैंने कहा क्यूं? कहते क्योंकि आपने हम पर और मुझ पर भरोसा किया है आपने अपना दिल आपने अपना दिल हमारे ले खोला है और हम आपना दिल आपके ले खोलेंगे यह फरक है हिंदुस्तान एक भावना है एक सोचने का तरीका है इज़त है, आदर है, महबत है और यह जो जंडा है, जो तिरंगा है इस भावना का यह चिन है और भारत जोड़ो यात्रा ने इस भावना को पूरे देश में फिलाया है और यह काम राहूल गांदी ने नहीं किया है यह काम कॉंग्रेस के कार्यकरता ने किया है कॉंग्रेस के नेताओं ने किया है हिंदुस्तान की जनता ने किया है अभी मैंने देखा आपने वो बोट रेस देखी होगी केरल में उस समय जब मैं बोट में बैठा था पूरी टीम के साथ मैं रोइंग कर रहा था मेरे पैर में भयंकर दर्द था मैं उस फोटो में मुस्कुर आ रहा हूँ मगर मेरे दिल के अंदर रोना आ रहा था इतना दर्द था मैंने यात्रा शुरू की काफी फिट आदमे हूँ 10-12 किलोमेटर ऐसे दोड लेता हूँ गमंड था मैंने सोचा था 10-12 किलोमेटर चल लेता हूँ तो 20-25 किलोमेटर चलने में क्या बड़ी बात मेरी माइंड में ये था पुरानी इंजरी थी कॉलेज में चोट लगी थी फुटबॉल खेलते हुए मुझे याद है मैं दोड रहा था मेरे दोस्त ने पीछे सरंगी मार दी और घुटने में चोट लगी दर्द गाइब हो गया था सानों के लिए दर्द गाइब था और अच्छानक जैसे ही मैंने यात्रा शुरू की दर्द वापिस आ गया आप मेरे परिवार हो तो मैं कह सकता हूँ आपसे सुबह उठता था सोचता था कैसे चला जाए और पर उसके बाद सोचता था कि भई 25 किलोमेटर नहीं 3500 चलने हैं केरला की बात है 3500 किलोमेटर चलने हैं कैसे चलूँगा और फिर कंटेनर से उतरता था चलना शुरूँ करता था लोगों से मिलता तो पिछले पहले 10-15 दिन में जिसको आप अहंकार कह सकते हो घमंड कह सकते हो सारा गायब हो गया क्यों गायब हुआ क्योंकि भारत माता ने मुझे मेसिज दिया देखो तुम अगर निकले हो अगर कन्या कुमारी से कश्मीर चलने निकले हो तो अपने दिल से आहंकार मिटाओ गमंड मिटाओ नहीं तो मत चलो